हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रेसिपी पिटारा में। आपका आज कुछ खाने का मन कर रहा है चटपटा सा, मगर ये क्या, हमको तो डीप फ्राई भी नहीं करना है, खाना तो हमको बिल्कुल भी हेल्दी ही खाना है। तो ऐसे में क्या करें, ऐसे में घर में पड़ी हुई कुछ ही चीज़ों से टेस्टी और हेल्दी नाश्ता तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है मसूर की दाल। अगर आपके पास चने की दाल या उड़द की दाल हो तो आप उसे भी ले सकते हैं। तो आपको उड़द और चने की दाल को हाफ हाफ लेना है। आपको जितना बनाना है उसके हिसाब से आधा आधा ले सकते हैं। हमने 500 ग्राम मंसूर की दाल लिया था। अब उसे दो घंटे के लिए भिगा दिया था। साफ पानी से धो करके मिक्सी में पीस लेते हैं। इसका हमको हल्का दरदरा पेस्ट बनाना है। तो पेस्ट भी बन करके रेडी हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो पेस्ट में हमको हरी मिर्च, हींग, एक चम्मच जीरा, नमक स्वाद के अनुसार और हल्दी पाउडर मिक्स करना है। अगर आपको लहसुन खाना पसंद है तो आप दो चार कलियाँ लहसुन की भी ले सकते हैं। तो पेस्ट में हम सारे सामग्री को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक हमें स्वाद के अनुसार डालना है। इसमें थोड़ा हल्का नमक ही अच्छा लगता है। तो हम सारी सामग्रियों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हमें लेना है एक बड़ा बर्तन, कोई भी भगोना या कढ़ाई ले सकते हैं। तो हमने लिया है एक भगोना और उसमें एक से डेढ़ लीटर पानी रख देते हैं उबलने के लिए। एक ऐसी छलनी ले सकते हैं। अगर आपके पास मोमोज़ या ढोकला बनाने का स्टैंड है तो आप उसे भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टैंड को ग्रीस कर लेते हैं, हल्का सा ऑयल लगा लेंगे और उसके बाद पेस्ट को इस तरह से फैला देंगे। किनारों से थोड़ा सा जगह हमको छोड़ देना है ताकि पानी का भाप अच्छे से पेस्ट तक पहुंच सके। तो इस तरह से हमें कलछी से फैला लेना है दाल को, बिल्कुल भी चिकना कर लेना है। देखिए हमने किनारों पे थोड़ा थोड़ा जगह छोड़ दिया है, इस तरह से आपको भी छोड़ देना है। अब देखिए पानी में भी उबाल आने लगा है। पानी में जब उबाल आए तभी हमको रखना है। तो उबाल आने लगा है। अभी हमें पेस्ट रख करके अच्छे से ढक देना है और 10 से 12 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देना है।
तो अभी 10 से 12 मिनट हो गए हैं, हम चाकू से चेक कर लेते हैं। तो देखिए, चाकू में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब नाश्ता बन करके रेडी हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। किनारों से चाकू की सहायता से इस तरह से निकाल लेते हैं। ध्यान रहे, नाश्ते को बिल्कुल भी ठंडा करके ही निकालना है। और ऊपर से थाली रख के इस तरह से हल्का सा टैप करेंगे और खोल करके चेक करते हैं। देखिए, नाश्ते ने अच्छे से थाली को छोड़ दिया है। तो अभी इसको हम ठंडा हो चुका है, इसलिए नाइफ से अपने मनपसंद आकार में काट सकते हैं। देखिए, हमने चौकोर आकार में इसको काट करके ले लिया है। इस तरह से थोड़ा छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए, कितने अच्छे से कट गया है और पकने के बाद ये थोड़ा सख्त हो जाता है। तो अब आप इसे चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं या तो बिल्कुल भी थोड़ा सा तेल डाल करके फ्राई कर लेते हैं। तो पैन गरम हो चुका है, इसमें हमें एक से दो चम्मच तेल डालना है। तेल गरम हो चुका है, अब इसमें हम लाल कुटी हुई मिर्च डाल देंगे और आधे चम्मच जीरा। इसके बाद हमको बिल्कुल भी थोड़ा सा आधे चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डाल देना है और नमक हमने घोल में थोड़ा कम ही डाला था, इसलिए थोड़ा सा नमक और भी डाल देंगे। उसके बाद दाल के बने हुए सभी टुकड़ों को हल्का सा कलछी से चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भून लेते हैं। देखिए, हमको धीरे धीरे पलटना है ताकि टूटने ना पाए। तो जब तक हमारा नाश्ता भून करके रेडी हो रहा है, तब तक हम चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देते हैं ताकि मेरे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। हमें दाल से बने इस नाश्ते को ज़्यादा टाइम फ्राई नहीं करना है, लगभग तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पर इस तरह से लगातार चलाते हुए हल्का सा ब्राउन हो कर देना है। तो अभी देखिए, लगभग भून करके नाश्ता रेडी हो चुका है। इसे अपने आप मनपसंद चटनी के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कितने कम इंग्रेडिएंट्स से बनकर तैयार हो गया है ये नाश्ता। तो खाइए, आनंद लीजिए और यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।